हेलो फ्रेंड्स, सबसे बड़ी समस्या कि बच्चे हों या बड़े, रोटी खाने में बहुत ही आनाकानी करते हैं क्योंकि उन्हें बाहरी चीज़ें ज़्यादा पसंद होती हैं। तो आप अपने घर पर इस तरह से रोटी भर भर के खिला सकते हैं। जब भी टिफ़िन बॉक्स या लंच बॉक्स में डालेंगे, रोटियाँ बिल्कुल फिनिश टिफ़िन आएगा, इतनी ज़्यादा टेस्टी है, रोटी से बन जाती है। रेसिपी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, उसके साथ हेल्दी भी है क्योंकि हमने बहुत सारी इसमें सब्जियाँ ऐड की हैं। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले यहाँ पर हमें रोटियाँ लेनी है, जितनी चाहें उतनी रोटियाँ ले सकते हैं और इसको हमें बीच से कटिंग कर लेना। कटिंग अपने हिसाब से छोटे बड़े जैसे पीसेस बनाना पसंद करते हैं उस तरीके से इसके पीसेज हमें बना लेने। रोटी चाहे ताज़ी हो या बासी रखी हुई हो या जैसी भी रोटी हो, कोई इसे मतलब फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस तरीके से हमें छोटे छोटे इसके टुकड़े बना लेने। तो यहाँ पर हमें सब्जियाँ लेनी है। एक बड़ा प्याज है और टमाटर, हरी धनिया, एक मिर्च है और तीन छोटी मिर्च। इनको कटिंग कर लेना। सब्जी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, चाहे तो और भी सब्जी इसमें ऐड कर सकते हैं, उसमें कोई बात नहीं। जैसी सब्जी खाना पसंद करते हैं उस तरीके से इसमें सब्जियां डाल सकते हैं। प्याज को बारीक बारीक लंबा लंबा हमने कटिंग किया है। अब यहाँ पर को टमाटर को भी हमें पतला पतला लंबा लंबा ही कटिंग करना है, चाहे तो अपने हिसाब से भी इसको चॉप कर सकते हैं, जैसा चाहें वैसा। अब इस तरीके से हमें सारी सब्जी को कटिंग करके तैयार कर लेना है। क्या होता है, बच्चों को सब्जी और इन चीज़ें को खिलाओ मिलाकर बना देते हैं कि बच्चे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। सब्जी अपने हिसाब से कम ज़्यादा जैसी भी खाना पसंद करते हैं बच्चे या बड़े, वही सब्जी डालें और बहुत ही हेल्दी बनकर तैयार हो जाती हैं झटझट से, और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। चाहे तो लंच बॉक्स हो, टिफिन बॉक्स हो, किसी में डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हमने लिया है तेल, आप चाहें तो घी या रिफाइंड जो भी बच्चे आपके खाना पसंद करते हैं या बड़े, वो चीज़ इसमें ले सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो गया है, उसी में हमें रोटी को डाल देना है। अच्छे से इसको पाँच मिनट के लिए अच्छे से इधर उधर से क्रिस्पी कर लेना है। रोटियों को हमें हल्का क्रिस्पी करना है, बहुत ही हाई लो फ्लेम पर नहीं रखना है, हल्का लो ही रखना है। इधर उधर से गोल्ड रोटियां हमें उतनी देर तक फ्राई करनी है जब तक कि अच्छे से ये क्रिस्पी क्रिस्पी हो जाए, हल्की गोल्डन हो जाए। तो इससे क्या होगा, बहुत ही क्रिस्पी हमारी ये टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। देख सकते हैं हल्की कुरकुरी हो चुकी है। अब इनको हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। अब यहाँ पर हमने थोड़ा सा तेल लिया है और इसी में थोड़ा सा जीरा लिया है, अच्छे से चटकने लगा है। अब अच्छे से उसी में हमें प्याज डाल देना है। प्याज को हल्का क्रंची ही करना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। क्रंची क्रंची सब्जियां डालते हैं तो बहुत ही ज़्यादा इसका फ्लेवर अच्छा आता है। आप चाहें तो अपने हिसाब से इसकी कम ज़्यादा पका सकते हैं। और इसी में हरी मिर्च और हमने एक जो मिर्च थी शिमला की जगह पर उसको ले लिया है। हमारे पास शिमला था नहीं, इसीलिए हमने मोटा वाला मिर्च आती है उसी को हमने डाल दिया है। अब टमाटर भी डालकर इसको हमें अच्छे से क्रंची कर लेना है। अब यहाँ पर हमने थोड़ा सा धनिया पाउडर लिया, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर लिया है और थोड़ा सा इसमें हमने नमक लिया, जिससे कि अच्छे से ये सब्जियाँ पक जाएं और मिक्स हो जाए सारे मसाले। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है दोस्तों। एक बार मेरी तरीके से इसको अपने बच्चों को एक बार बनाकर खिलाएंगे या अपने आप खाएंगे तो पूछिए मत, सारी रोटियां चट हो जाती हैं। इतनी अच्छी ये रेसिपी लगती है, हमें बहुत अच्छी लगती है। आप लोगों को कैसी लगती है तो कमेंट में ज़रूर बताना। इस तरीके से सारी रोटियों को हमें अच्छे से पाँच मिनट के लिए इधर उधर पलट कर पका लेना है। बहुत ही अच्छी अच्छी खुशबू आने लगी है। अब यहाँ पर हमने टमाटर सॉस लिया है। आप चाहें तो जो भी सॉस खाना पसंद करते हैं, चिल्ली सॉस या किसान जब जो भी इसमें डालना पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं, बहुत ही, या ना चाहें तो बिना मतलब बिना सॉस के भी बना सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर सॉस खाना पसंद करते हैं तभी डालें, ना पसंद करें तो कोई बात नहीं, ऐसे ही बनाकर खा सकते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा प्यारा इसका लुक आया है, खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। अब उस पर से हमें थोड़ी सी हरी धनिया डाल देनी है। देख सकते हैं कितना बढ़िया फ्लेवर आ रहा है इसका। आप बहुत ही अच्छी खुशबू आने धनिया की जो धनिया डाल देते हैं उससे क्या होता है, बहुत ही टेस्ट इसका अलग ही आ जाता है। अब इसको हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। देख सकते हैं हमारी रोटी से कितनी अच्छी टेस्टी रोटी बनकर तैयार हो चुकी है। इसका नाम तो हमने कुछ भी नहीं रखा है, आप लोगों को जो पसंद आए उसका नाम दे सकते हैं। आइए हमारे साथ इसको टेस्ट कीजिएगा और कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलिएगा कि हमारी ये रोटी की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी मत कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।